नमस्कार, आप देख रहे हैं खबर दोपहर। मैं हूँ आपके साथ प्रीति सिंह। शुरुआत सुर्खियों के साथ। बच्चियों के साथ सामूहिक दुष्कर्म पर राष्ट्रपति ने जताया गहरा दुख। जम्मू में माता वैष्णो देवी विश्वविद्यालय दीक्षांत समारोह में कहा, मानवीय मूल्यों पर आधारित शिक्षा समय की जरूरत, समाज को दी आत्मनिरीक्षण की सलाह। प्रधानमंत्री और ब्रिटेन की प्रधानमंत्री थेरेसा मे के बीच शिखर वार्ता, स्वास्थ्य डिजिटलीकरण और साइबर सुरक्षा पर जोर। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल नए सदस्य ब्रिटेन का आज औपचारिक स्वागत करेंगे प्रधानमंत्री। भारत की बात सबके साथ कार्यक्रम को आज रात संबोधित करेंगे प्रधानमंत्री। कई देशों में होगा प्रसारण। नरेंद्र मोदी देंगे लोगों के सवालों के जवाब। असम में सबसे बड़ी स्वास्थ्य बीमा योजना अटल अमृत अभियान की शुरुआत। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने गुवाहाटी में किया शुभारंभ। राज्य के तीन करोड़ से ज्यादा लोगों को मिलेगा लाभ। खिलाड़ी अब सीधे खेल मंत्रालय से कर सकते हैं संपर्क। Rajya Sabha TV के साथ खास बातचीत में खेल मंत्री राज्यवर्धन सिंह राठौड़ का बयान, कहा ओलंपिक में भारत का भविष्य सुनहरा। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने कठुआ गैंग रेप और हत्याकांड की घटना को शर्मनाक बताया है। जम्मू में माता वैष्णो देवी यूनिवर्सिटी के दीक्षांत समारोह में राष्ट्रपति ने कहा कि आजादी के सत्तर साल बाद भी देश में ऐसी घटनाएँ शर्मनाक हैं। उन्होंने कहा कि हाल ही में जम्मू में एक बच्ची की ऐसी निर्मम हत्या का शिकार हुई है जिसकी कल्पना भी नहीं की जा सकती। हमें सोचना होगा कि हम किस प्रकार के समाज को विकसित कर रहे हैं। राष्ट्रपति ने महिला सुरक्षा को सबकी जिम्मेदारी बताया। राष्ट्रपति ने कहा कि मामले में बच्ची को न्याय मिलना चाहिए।
किसी न किसी कोने में कहीं न कहीं हमारे बच्चे आज जघन्य अपराधों का शिकार हो रहे हैं। हाल ही में इस राज्य में एक मासूम बच्ची ऐसी बर्बरता और निर्मम हत्या का शिकार हुई है जिसकी कल्पना भी नहीं की जा सकती। जो जीवन का उद्देश्य, मानवीय मूल्य, वो बहुत जरूरी है। हम कैसा समाज बना रहे हैं, हम अपनी भावी पीढ़ी को क्या दे रहे हैं? क्या हम ऐसे समाज का निर्माण कर रहे हैं जहाँ हमारी माँ, बहनें और बेटियाँ जो हमारा भारतीय संविधान है, उसमें निहित न्याय, स्वतंत्रता, समानता और बंधुता को सही अर्थों में अनुभव कर सकते हैं। हम सभी की ये ज़िम्मेदारी बनती है कि देश के किसी भी भाग से किसी भी बेटी या बहन के साथ ऐसा ना हो।
इस बीच कठुआ सामूहिक दुष्कर्म और हत्या के मामले में मीडिया समूहों ने पीड़िता की पहचान उजागर करने के मामले में आज दिल्ली हाई कोर्ट में माफी मांगी है। हाई कोर्ट ने कहा कि पीड़िता की पहचान उजागर करने वाले मीडिया समूहों को 10-10 लाख रुपए जुर्माना देना होगा। मीडिया समूहों की तरफ से पेश वकीलों ने दलील दी कि कानून की अज्ञानता और इस गलत धारणा कि पीड़िता के मृत होने पर उसका नाम लिया जा सकता है, इस वजह से गलती हुई है। अदालत ने एक हफ्ते के भीतर जुर्माने की रकम registrar general of high court के पास जमा कराने के लिए कहा है, जहां से ये रकम जम्मू कश्मीर के मुआवजे स्कीम में इस्तेमाल की जाएगी। हाईकोर्ट ने इस मामले से संबंधित कानून को व्यापक रूप से प्रचारित करने का भी निर्देश दिया है। और अब खबरें प्रधानमंत्री के ब्रिटेन दौरे से जुड़ी। तीन यूरोपीय देशों की यात्रा के दूसरे चरण में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ब्रिटेन में हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ब्रिटेन की प्रधानमंत्री थेरेसा मे से मुलाकात की। दोनों नेताओं ने द्विपक्षीय मुद्दों समेत कई मसलों पर चर्चा की है। तीन यूरोपीय देशों की यात्रा के दूसरे चरण में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ब्रिटेन में हैं और इस वक्त ये सीधी तस्वीरें आप देख पा रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ब्रिटेन की प्रधानमंत्री थेरेसा मे के साथ द्विपक्षीय बातचीत हो रही है और आज दोनों नेताओं ने मुलाकात कर रहे हैं और तमाम आपसी हितों और आपसी सहयोग को तमाम क्षेत्रों में मजबूत बनाने के उपायों पर चर्चा की जा रही है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और ब्रिटिश प्रधानमंत्री थेरेसा मे के बीच द्विपक्षीय वार्ता में स्वास्थ्य, डिजिटलीकरण और साइबर सुरक्षा समेत कई अहम मुद्दों पर चर्चा होगी। इस दौरान व्यापार, निवेश, वैज्ञानिक और प्रौद्योगिकी सहयोग से संबंधित 10 से ज्यादा समझौतों पर हस्ताक्षर की भी उम्मीद है। दोनों नेताओं के बीच शिक्षा क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने पर भी चर्चा होगी, जिसमें खासतौर से भारतीय छात्रों के लिए वीजा आसान करने और दोनों देशों की कुछ खास डिग्रियों की पारस्परिक मान्यता देने पर जोर रहेगा।
You know, the UK is one of the oldest democracies in the world, if not the oldest. India is the world's largest, and together, thanks to our shared history, we have a living bridge between us. Trade growing by about 15% a year, huge economic advantages, and of course, a massive uh, ties of family and culture and kinship and all the rest of it. And now we want to build on that by working together on that incredible tech sector where both India and the UK are making giant strides together.
इससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी स्वीडन की यात्रा पूरी कर देर रात ब्रिटेन पहुँचे। लंदन के हीथ्रो हवाई अड्डे पर प्रधानमंत्री का ब्रिटेन के विदेश मंत्री बोरिस जॉनसन ने स्वागत किया। ब्रिटिश प्रधानमंत्री से शिखर वार्ता के अलावा लंदन में आज प्रधानमंत्री मोदी कई और कार्यक्रमों में शिरकत करेंगे। प्रधानमंत्री मोदी भारतीय विज्ञान और नवाचार के 5000 साल पर आधारित एक प्रदर्शनी का दौरा भी करेंगे, जिसके बाद लिविंग ब्रिज थीम्ड रिसेप्शन में भी हिस्सा लेंगे। प्रधानमंत्री मोदी कर्नाटक मूल के संत बासवेश्वरा की प्रतिमा पर श्रद्धांजलि अर्पित करेंगे। वो रिसर्च लैब्स का दौरा करने के साथ इंडिया यूके सीईओ फोरम की बैठक के अलावा क्रिक संस्थान में होने वाले कई कार्यक्रमों में भी हिस्सा लेंगे। उनका क्वीन एलिजाबेथ से मुलाकात का भी कार्यक्रम है। प्रधानमंत्री लंदन के ऐतिहासिक सेंट्रल हॉल वेस्टमिंस्टर से भारत की बात सबके साथ करेंगे। इसके बाद वो प्रधानमंत्री थेरेसा मे की ओर से आयोजित रात्रि भोज में हिस्सा लेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 19 और 20 अप्रैल को राष्ट्रमंडल शासनाध्यक्षों की बैठक में शिरकत करेंगे। 2015 में माल्टा में हुए चोगम सम्मेलन में वो शामिल नहीं हुए थे। 2009 के बाद ये पहला मौका होगा जब कोई भारतीय प्रधानमंत्री चोगम में हिस्सा लेने जा रहे हैं।
कॉमनवेल्थ शिखर सम्मेलन के पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और ब्रिटेन की प्रधानमंत्री थेरेसा मे के बीच शिखर वार्ता इस कारण से की जा रही है ताकि दोनों देश मिलकर न सिर्फ आपसी मसलों पर चर्चा करें, बल्कि दुनिया के बारे में एक राय बनाएँ ताकि दुनिया में विकास को गतिशील बनाया जा सके और आतंकवाद जैसी समस्याओं को दूर रखा जा सके। Rajya Sabha Television के लिए कैमरा पर्सन शिवी सुदर्शन के साथ लंदन से अखिलेश सुमन।
और सीधा लंदन चलेंगे अपने विदेश मामलों के संपादक अखिलेश सुमन के पास, जो इस समय हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अखिलेश, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और प्रधानमंत्री थेरेसा मे के बीच बातचीत को लेकर फिलहाल क्या अपडेट है? तमाम ऐसे मसले हैं जिन पर चर्चा होने की संभावना थी ताकि आपसी जो सहयोग हो वो और मजबूत किया जा सके।
यह निश्चित तौर पे प्रीति, देखिए जिस तरह के भारत और ब्रिटेन के संबंध हैं, शायद ब्रिटेन से ज़्यादा भारत को कोई नहीं जानता और भारत ब्रिटेन से ज़्यादा किसी और देश को नहीं जानता। तो एक इस तरह का एक संबंध जिसको कहते हैं कि ऑर्गेनिक रिलेशनशिप रहा है भारत और ब्रिटेन का। और वैसे में जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थेरेसा मे से मिल रहे हैं तो निश्चित तौर पे एक जो सबसे अहम मसला है, जो आतंकवाद को फिनांस करने का जो मसला है, उस पर लोग बात होगी दोनों प्रधानमंत्रियों के बीच कि किस तरह कुछ देश आतंकवाद को समर्थन करते हैं और आतंकवाद को वित्त पोषण करते हैं, और यहाँ तक कि चोगम में भी इसको एजेंडा बनाया गया है, जो रेडिकलाइजेशन का मामला है, वायलेंट रेडिकलाइजेशन का, उसका उस मामले को भी चोगम में उठाया जाएगा। तो आप समझ सकते हैं ब्रिटेन जिस तरीके से भारत और पाकिस्तान दोनों से जुड़ा रहा है और ब्रिटेन द्वारा शासित जो बावन देश हैं इसमें शामिल हो रहे हैं, तो उसके पहले जब थेरेसा मे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से बात कर रहे हैं तो इस अहम मामले पर बात होगी। और जहां तक बायलेटरल की बात है तो द्विपक्षीय मामले में टेक्नोलॉजी कोऑपरेशन जो सबसे अहम मुद्दा है कि भारत और ब्रिटेन किस तरीके से तकनीक में सहयोग कर सकते हैं। और इसीलिए आज देखिए जिस तरीके से प्रधानमंत्री को महत्व दिया गया है, प्रिंस ऑफ चार्ल्स प्रधानमंत्री के साथ रहेंगे जब साइंस म्यूजियम में प्रधानमंत्री जाएंगे, और वहाँ भारत के जो वैज्ञानिक और विज्ञान से जुड़े हुए लोग जिन्होंने ब्रिटेन के विकास में कंट्रीब्यूट किया है उनसे भी मिलेंगे, जिन्हें लिविंग ब्रिज कहा जाता है, प्रिंस ऑफ चार्ल्स वहाँ मौजूद रहेंगे। उसके बाद थेरेसा मे एक बार फिर प्रधानमंत्री के साथ रहेंगी जब वो जाएंगे क्रिक इंस्टीट्यूट, और जहां इंडिया यूके सीईओ फोरम का होगा बातचीत, और इंडिया यूके जो टेक्नोलॉजिकल कोलैबोरेशन अभी चल रहा है उसके बारे में एक विस्तार से एक बात की जाएगी और उसके आगे के भविष्य पे वहां चर्चा हो जाएगी, वैज्ञानिकों से ही बात होगी। तो थेरेसा मे दोबारा प्रधानमंत्री के साथ रहेंगी। और फिर तीसरा, जब रात में जब डिनर दिया है कॉमनवेल्थ में, तो उस समय भी प्रधानमंत्री और थेरेसा मे आपस में मिलेंगे। तो एक दिन में तीन मुलाकात काफ़ी अहम माना जा रहा है। और एक तरीके से कहे कि ब्रिटेन को एक लंबे समय के बाद यह महसूस हुआ है कि भारत जो दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है और जिसके साथ ब्रिटेन के बहुत अच्छे संबंध थे, वो बीच में ठंडे पड़ गए थे, उसको किस तरह से उसको गतिशील बनाया जाए और किस तरह से उसका फायदा न सिर्फ भारत और ब्रिटेन को मिले बल्कि चोगम के जो अन्य सदस्य हैं उनको भी इस दोनों देशों के बीच सहयोग का और विकास में मदद मिले। तो यह मूल थीम है, इसी मूल थीम पे दोनों प्रधानमंत्रियों के बीच में बात हो रही है। और जब कल कॉमनवेल्थ में दोनों प्रधानमंत्री रहेंगे और उसके अलावा जो कॉमनवेल्थ के अन्य सदस्य देशों के लोग रहेंगे, तो उस समय भी इस बात पर जोर दिया जाएगा कि किस तरह एक साझा भविष्य की रचना दोनों मिलकर कर सकते हैं और उसमें भारत का क्या योगदान हो सकता है, ब्रिटेन किस तरीके से योगदान कर सकता है। प्रीति।
बिल्कुल, और जैसा आप बता रहे हैं कि भारत के बढ़ते कद और आपसी संबंधों के मजबूत होने का संकेत इससे भी मिल रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ट्रीटमेंट कितने अच्छे तरीके से उनका स्वागत ब्रिटेन में किया जा रहा है, भले ही वो महारानी एलिजाबेथ से मुलाकात का कार्यक्रम हो और प्रिंस चार्ल्स से मुलाकात का कार्यक्रम हो। इसके अलावा अगर हम देखें, जैसे तमाम द्विपक्षीय मसलों पर भी आप बातचीत बता रहे हैं अखिलेश, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ब्रिटेन दौरे से पहले भारत की अगुवाई वाले अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल होना ब्रिटेन का, क्या ये भी कुछ संकेत दे रहा है?
निश्चित तौर पे यह बहुत बड़ा संकेत है, क्योंकि देखिए ब्रिटेन के पास जो वैकल्पिक ऊर्जा है, वैकल्पिक ऊर्जा में ब्रिटेन काफ़ी आगे बढ़ा हुआ है। उसने एक मापदंड तय किया है अपने लिए कि किस तरह से अगले पाँच सालों के अंदर वह सबसे ज़्यादा निर्भरता है वैकल्पिक ऊर्जा, जो रिन्यूएबल एनर्जी है, उन सारी चीज़ों पे करेगा। और ऐसे में जब भारत ने पहल ली, जब फ्रांस के राष्ट्रपति के साथ मिलकर जब भारत ने अंतर्राष्ट्रीय सोलर अलायंस बना, तो उस अलायंस पे कई तरह के सवाल खड़े हुए थे कि उसकी फिजिबिलिटी क्या है, वो कितना चलेगा। लेकिन जब अब अभी जब देखा आपने कि दिल्ली में जब इस इंटरनेशनल सोलर अलायंस का पहला कॉन्फ्रेंस हुआ और जिस तरह से अब कई देशों ने काफ़ी गर्मजोशी से उसमें हिस्सा लिया, तो उसके बाद मुझे लगता है कि ब्रिटेन को भी यह समझ में आया कि यह एक अवसर है जिस अवसर में न सिर्फ एक व्यापार के अवसर बढ़ते हैं, बल्कि दुनिया में जो जलवायु परिवर्तन की समस्या है, उस जलवायु परिवर्तन की समस्या में भी भारत के साथ मिलकर और जो एक अलायंस बना है उस अलायंस के साथ मिलकर काम आगे बढ़ सकता है। और यह एक भारत की कहिए कि एक बहुत ही बड़ी राजनीतिक सफलता है, राजनयिक सफलता है। और दुनिया में अगर कहें कि ग्रीन टेक्नोलॉजी के मामले में जो सबसे ज़्यादा इनोवेटिव, इसको कहेंगे कि इनोवेशन है यह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का, और इस इनोवेशन में उन्होंने ब्रिटेन को भी शामिल कर लिया है। तो यह एक बहुत ही अहम कदम है, बहुत ही महत्वपूर्ण कहें कि भारत की पहल का, न सिर्फ राजनयिक के मामले में बल्कि जलवायु परिवर्तन जैसे खतरनाक मामले में भी यह एक मील का पत्थर माना जाएगा। प्रीति।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया अखिलेश, आप लगातार लंदन से हर अपडेट प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की यात्रा को लेकर हम तक पहुंचा रहे हैं। फिलहाल हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और लंदन रवाना होने से पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कल स्वीडन के स्टॉकहोम में भारतीय समुदाय को संबोधित किया। प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत परिवर्तन के दौर से गुजर रहा है। प्रधानमंत्री ने भारत में व्यापारियों को निवेश का न्यौता देते हुए कहा कि भारत में व्यापार करना अब पहले से आसान हो गया है।
स्वीडन में भारतीय समुदाय को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वीडिश समाज को बनाने में उनकी भूमिका की तारीफ की। प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत में रिफॉर्म नहीं, ट्रांसफॉर्मेशन चल रहा है और उनकी सरकार न्यू इंडिया के लिए प्रतिबद्ध है। प्रधानमंत्री ने कहा कि पिछले चार सालों में एक के बाद एक ऐसे कदम उठाए गए हैं जिनसे भारत से दुनिया की आशा और विश्वास बढ़े हैं।
पिछले चार वर्षों में हमने विकसित और समावेशी भारत के निर्माण के लिए, न्यू इंडिया के निर्माण के लिए भरसक प्रयास किया है। हमने स्वतंत्र भारत के 75 साल होने तक, यानी सन 2022 तक, जबकि भारत की आजादी के 75 साल होंगे, संकल्प से सिद्धि का प्रण लिया हुआ है।
प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत ने ऊर्जा के नए स्रोतों पर बीते साल बहुत काम किया है और ग्रीन अर्थ के उद्देश्य से काम कर रहा है।
दुनिया की आशा और विश्वास दिन ब दिन बढ़ता चला जा रहा है।
कुछ दिन पहले आपने देखा होगा कि दिल्ली में इंटरनेशनल सोलर अलायंस समिट का आयोजन किया गया। ग्रीन अर्थ ग्रीन अर्थ के लिए भारत के इस बड़े इनिशिएटिव से थोड़े से समय में 60 से अधिक देश उसके साथ जुड़ चुके हैं। मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रिजिम हो, एमटीसीआर, ऑस्ट्रेलिया ग्रुप हो या फिर वासेनार अरेंजमेंट, इन तीनों रिजिम्स में भारत की सदस्यता अंतर्राष्ट्रीय समुदाय में भारत के बढ़ते प्रभाव और स्वीकार्यता का जीता जागता सबूत है।
प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत में व्यापार करना अब पहले से कहीं ज्यादा आसान हो गया है।
आज भारत में बिजनेस करना आसान हो गया है। 42 रैंक्स की छलांग लगाकर Bharat ease of doing business में पहली बार टॉप 100 में आया है। देश की इनडायरेक्ट टैक्स रिजिम में किए गए ऐतिहासिक रिफॉर्म जीएसटी को उद्योग जगत अपने जीवन का हिस्सा बना रहा है।
प्रधानमंत्री मोदी ने विश्व के साथ भारत के सहयोग पर जोर दिया।
सामान्य से सामान्य व्यक्ति भी सीधे सरकार से संवाद कर रहा है।
प्रधानमंत्री ने कहा कि सैटेलाइट प्रक्षेपण में दुनिया के उन देशों की भी सहायता की जा रही है जिनका अपना स्पेस प्रोग्राम नहीं है।
सरकार के काम करने के तरीकों की जो तस्वीर
प्रधानमंत्री ने कहा कि नेपाल में भूकंप से लेकर श्रीलंका में बाढ़ तक भारत मदद के लिए आगे आया।
अब सरकारी दफ्तरों में फाइल रोक कर रखने का कल्चर नहीं है, बल्कि जो काम।
वैश्विक मुद्दों पर भी भारत सहयोगी राष्ट्र के रूप में खड़ा है। यही वजह है कि मानवता आज भारत की ओर देखती है। अखिलेश सुमन, Rajya Sabha Television.
नॉर्डिक देशों ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में भारत की स्थायी सदस्यता का समर्थन किया है। स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में कल प्रथम भारत नॉर्डिक सम्मेलन के बाद जारी साझा बयान में नॉर्डिक देशों ने परमाणु आपूर्तिकर्ता समूह की सदस्यता के लिए भारत की दावेदारी का भी स्वागत किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और नॉर्डिक देशों के प्रधानमंत्रियों ने समावेशी और सतत विकास का लक्ष्य हासिल करने के लिए मुक्त व्यापार के महत्व पर जोर दिया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वीडन, नॉर्वे, फिनलैंड, आइसलैंड और डेनमार्क के प्रधानमंत्रियों के साथ भारत और नॉर्डिक देशों के बीच सहयोग बेहतर बनाने का संकल्प लिया। इस दौरान सुरक्षा, आर्थिक वृद्धि और जलवायु परिवर्तन जैसे अहम मुद्दों पर भी चर्चा की गई। सम्मेलन में वैश्विक सुरक्षा, आर्थिक वृद्धि, इनोवेशन और जलवायु परिवर्तन से जुड़े अहम मुद्दों पर भी बातचीत हुई। उन्होंने माना कि इनोवेशन और डिजिटल बदलाव एक दूसरे से जुड़ी इस दुनिया में तरक्की की उम्मीदें बढ़ाता है, जो भारत और नॉर्डिक देशों के बीच बढ़ते संबंधों के लिए काफी अहम है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कल स्टॉकहोम में स्वीडन के प्रधानमंत्री स्टीफन लोफवेन के साथ शिखर वार्ता की। दोनों नेताओं ने रक्षा सहयोग, निवेश, विज्ञान और प्रौद्योगिकी, कौशल विकास, स्वच्छ ऊर्जा समेत कई अहम मुद्दों पर बातचीत की। दोनों देशों के बीच नवाचार के क्षेत्र में साझेदारी बढ़ाने और साझा कार्य योजना को लेकर सहमति बनी है। स्वीडन ने नवाचार साझेदारी बढ़ाने के लिए 50 मिलियन स्वीडिश क्रोना की मदद का ऐलान किया है। इसका स्मार्ट सिटी और नवीकरणीय ऊर्जा के विकास में मदद मिलेगी।
आज हमने एक इनोवेशन पार्टनरशिप और जॉइंट एक्शन प्लान पर सहमति की है। इनोवेशन, इन्वेस्टमेंट, स्टार्टअप्स, मैन्युफैक्चरिंग आदि हमारी साझेदारी के प्रमुख आयाम हैं। इनके साथ हम renewable energy, urban transport, waste management जैसे अनेक विषयों पर भी ध्यान दे रहे हैं।
India is aiming for an unprecedented economic transformation, including in manufacturing as well as in digital development. And Sweden has many sustainable and innovative solutions to offer. I'm talking about green technology, smart cities, and innovation as part of our cooperation. And at the end of the day, it's about creating jobs and a sustainable economic growth.
केंद्र सरकार अब पदोन्नति में अनुसूचित जाति और जनजाति को आरक्षण दिलाने के लिए सुप्रीम कोर्ट में अपील करेगी। केंद्रीय मंत्री रामविलास पासवान ने कल यह ऐलान किया। उनके मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ने प्रमोशन में आरक्षण के पक्ष में आदेश दिया है, लेकिन कई शर्तें जोड़ दी हैं। इससे प्रमोशन में आरक्षण रुक गया है। रामविलास पासवान ने कहा कि सरकार इस मसले पर अध्यादेश भी ला सकती है, लेकिन पहले वो सुप्रीम कोर्ट जाएगी। उन्होंने कहा कि अनुसूचित जाति और जनजाति वर्ग के कर्मचारी भी दूसरों जितने ही दक्ष हैं। केंद्र ने अनुसूचित जाति जनजाति के उत्पीड़न के खिलाफ कानून पर सुप्रीम कोर्ट के नए दिशा निर्देशों पर भी पुनर्विचार याचिका दायर की है।
पर हम लोग क्या कहते हैं कि जो है हम जो सरकार हमने कहा था कि सरकार का जो परसेप्शन है, हमने कहा तीन महीना का समय आपसे मांगा था बदले तो हम जो क्या कहते हैं कि जो है उसको क्या कहते हैं कि हम लोग प्रमोशन में रिजर्वेशन लागू करवाएँगे।
सर एक सवाल सर आपने
हाँ, एक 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 पहले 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 एक बात खत्म करने दीजिए। तो प्रमोशन में रिजर्वेशन क्या कहते हैं कि होगा। अब कैसे होगा, दो तरीका है। एक तरीका क्या कहते हैं कि ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने ये नहीं कहा है कि प्रमोशन में रिजर्वेशन नहीं होना चाहिए। उन्होंने कहा है कि रिजर्वेशन क्या कहते हैं होगा, लेकिन ये तीन क्राइटेरिया, जो तीन कंडीशंस लगाया है वो क्या कहते हैं, हम सरकार की तरफ से अटर्नी जनरल जाएंगे और कहेंगे कि साहब क्या कहते हैं ये बैकवर्डनेस का सवाल है, या क्या कहते हैं एफिशिएंसी का सवाल है, या ये सवाल है does not arise in case of scheduled caste and scheduled tribes. उसके तो एक तरीका क्या कहते हैं कि ये है। दूसरा तरीका है कि मानते हैं उसके बावजूद भी मानते हैं सुप्रीम कोर्ट जो है क्या कहते हैं कि अडिग रहता है कि नहीं, क्या कहते हैं प्रमोशन में रिजर्वेशन नहीं होगा, तो फिर सरकार दूसरा रास्ता निकालेगी। जिस तरीके है कई एक रास्ता है, जिस तरीके से मान लेते हैं कि अभी हम जो है हमने कह दिया है कि S C S T prevention act है, उसमें हम ऑर्डिनेंस लाएंगे, हम वो, वो एक ऑर्डिनेंस का भी रास्ता है।
वित्त राज्य मंत्री शिव प्रताप शुक्ला ने एक बार फिर दोहराया है कि देश में नकदी की कोई कमी नहीं है। उन्होंने कहा कि देश में जरूरत से ज्यादा नकदी उपलब्ध है। कुछ राज्यों में कैश की कमी से निपटा जा रहा है। वित्त मंत्रालय के मुताबिक कुछ राज्यों में अचानक नकदी की मांग बढ़ गई है। इनमें आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक, मध्य प्रदेश और बिहार शामिल हैं। इससे पहले कल वित्त मंत्री ने कहा था कि कैश की अस्थायी कमी को दूर करने के लिए पर्याप्त कदम उठाए जा रहे हैं। इसके लिए समिति भी बनाई गई है। रिजर्व बैंक ने कहा है कि उसके पास पर्याप्त नकदी मौजूद है। साथ ही नोटों की छपाई का काम भी तेज किया गया है।
पैसे की कमी ऐसी कुछ भी बात नहीं है, बल्कि आज भी लगभग डेढ़ लाख करोड़ से अधिक करेंसी हमारे पास है और जहां उसकी आवश्यकता होगी हम उसको पूरा करेंगे। एटीएम्स में भी दे रहे हैं, हो सकता है कभी कभी एटीएम की खराबी के नाते, कभी किसी और नाते न रहा हो, लेकिन एटीएम से पैसे भी निकल रहे हैं। पार्लियामेंट में है, पार्लियामेंट में वो पैसा नहीं है, जाओ कोई निकाल करके लेकर के चले आओ।
उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने आज असम की राजधानी गुवाहाटी में अटल अमृत अभियान की शुरुआत की। इस मौके पर उपराष्ट्रपति ने कहा कि सरकार की इस योजना से लाखों लोगों को फायदा मिलेगा। पूर्वोत्तर क्षेत्र में असम सबसे बड़ा राज्य है और स्वास्थ्य सुविधाओं और आधारभूत ढांचे के अभाव की वजह से लोगों को दूसरे राज्यों का रुख करना पड़ता है। सरकार की इस योजना में गरीबों के लिए मुफ्त स्वास्थ्य बीमा योजना मुहैया होगी। इस योजना का लाभ पांच लाख से कम वार्षिक आय वाले सभी परिवार ले सकते हैं। इस योजना का उद्देश्य नागरिकों के स्वास्थ्य की सुरक्षा और अच्छी गुणवत्ता वाले चिकित्सा सेवा उपलब्ध कराना है। इस अभियान के लिए सरकार ने 200 करोड़ रुपए का बजट रखा है। योजना का लाभ तीन करोड़ से ज्यादा नागरिकों को मिलेगा।
Very happy to be here with you today to formally launch this historic scheme. I call it as historic. It will go down in the history of Assam. Not only Assam, it will go down in the history of the country.
If this scheme is implemented in letter spirit, letter and spirit, this will really help the poor people and they will remember the government forever for this great beneficial scheme. And that too is named after a great person. The cause is very great and the name also is very great. Named after great person Sri Atal Bihari Vajpayee, the most popular Prime Minister of the country, Sriman Atal Bihari Vajpayee.
खेल और खिलाड़ियों को प्रोत्साहन देने के लिए सरकार हर मुमकिन कोशिश कर रही है। खिलाड़ी अब सीधे मंत्रालय से संपर्क कर सकते हैं। खेल मंत्री राज्यवर्धन सिंह राठौड़ ने Rajya Sabha TV के साथ खास मुलाकात में ये बात कही। उन्होंने कहा कि एथलीटों को तैयारी के लिए हर महीने पचास हजार रुपए दिए जा रहे हैं। खेल मंत्री ने लाल फीताशाही खत्म करने और खिलाड़ियों को सीधे संपर्क करने की बात कही है। उन्होंने कहा कि ओलंपिक में भारत का भविष्य सुनहरा है। खेल मंत्री ने राष्ट्रमंडल खेलों में भारतीय खिलाड़ियों के प्रदर्शन पर खुशी जाहिर की।
That what was that big push which uh, the sports persons got this time, that it was almost like a gold rush.
Our preparation is very meticulous now. And so we've cut out the red tapeism and the bureaucracy and, and clearing of files. Uh, the communication is directly with the athlete. They call me up straight away that we need this, and it immediately works down. Or they call up the officers directly. And so the decision making is much faster. Also, till now used to be funding only for their training, their diet, etc. So we brought in uh, 50,000 rupees like a pocket allowance for each of the athletes per month. The IOC president is coming in. Uh, we will have an interaction with him. He'll spend about two, three days in our country. Uh, the idea is more to interact with him um, and also to uh, sort of synchronize our efforts and for him to also realize that the government is committed towards sports, towards bringing in uh, transparency in the sports, in the running of the federations, and uh, for him to uh, interact with us and know that uh, uh, Olympics has a very safe future in India.
खेल मंत्री राज्यवर्धन सिंह राठौड़ के साथ एक खास बातचीत आप देख सकते हैं हमारे कार्यक्रम टू द पॉइंट में आज रात 10 बजे और गुरुवार सुबह 10 बजे। इसी के साथ फिलहाल खबर दोपहर में मेरे साथ इतना ही। आप बने रहिए Rajya Sabha TV के साथ। नमस्कार।